मैं ये वीडियो उन किसान भाईयो या मेरे उन यूवा साथ यू को समर्पित करना चाहता हूँ जो मेरे यूट्यूब चैनल पर कमेंट करते हैं कि अंकित भाई इन पेड को हम कितने डिस्टेंस पर लगा सकते हैं यान कि कितने भाई कितने पर लगा सकते हैं नमस्कार किसान भाईयों, मैं अंकित सर्मा, अपने YouTube चैनल सर्मा पोपलर नरसरी पर आपका हरदिक स्वागत करता हूँ आज मैं आपको बताऊंगा कि खेत में पेड़ को कितने भाई कितने पर लगाना चाहिए अगर किसान भाईयों हमें पेड को यानि कि पेड की फसल में हमें फसल करनी हो तो उस फसल में हम गन्ना अधरक हल्दी ग्याहूं अधी लगा सकते हैं तो उसमें हमारा डिस्टेंस कितना रहेगा पेड़ का तो उसमें हमारा डिस्टेंस रहेगा तेरा भाई तेरा ये चोदा भाई चोदा जैसे कि आप ये प्लाट देख रहे हो इसका डिस्टेंस है तेरा भाई तेरा और तेरा भाई तेरा पे ये बहुत ही अच्छी ग्रोथ क रहता है किसान भाईयों अगर हमें पॉपलर के पेड़ लगाने हो उसमें फसल नहीं करनी है तो उसका डिस्टेंस सत्रा बाई पांच सत्रा फुट चोड़ाई और पांच फुट पेड़ से पेड़ की दोरी ऐसे ही 16 बाई च्छे पर लगा सकते हैं उसमें आपको फसल नहीं करनी होती है तो आप उस डिस्टेंस पर लगा सकते हो अगर हम 13 बाई 13 ये 14 बाई 4 लगाएं तो हमारे जो पेड़ खेट के अंदर आएगा खेट खेट के अंदर आएगा वो कम से कम 220 पेड़ आएगा किसान भाईयों अगर हम बाउंडरी पेड़ लगाएं खेट के 4 तरफ पेड़ लगाएं तो हमारा पेड कम से कम 160 या 170 पेड बाउंडरी बाउंडरी पर चर्रों टरफ की बाउंडरी पर आयेगा, और बाउंडरी पर डिस्टेंस इसका पाँच फूट रखी, 5 या 6 फूट रखी, इससे ज़्या डिस्टेंस मत रखी किसान भाईयो 13 भाई 13 या 14 भाई 14 पे टोटल पेड हमारे कम से कम 380 पेड हमारा एक एकड में लग जाएगा अगर हम दूसरी तरफ देखें 17 भाई 5 या 16 भाई 6 पेड लगाएं तो उसमें हमारा टोटल पेड शड़े 500 से 600 के करीब आएगा किसान भाईयो अगर हम 13 भाई 14 भाई 14 भाई 14 पे पेड लगाएं तो उसमें हम टिलर के साथ बहाई या रूटल वेटर के साथ बहाई दोनों तरफ से कर सकते हैं मगर 17 भाई 5 ये 16 भाई 6 पे हम पेड़ को लगाते हैं तो अब हम उसमें दोनों तरफ वहाई नहीं कर सकते उसमें सरफ एक ही तरफ वहाई होगी भाईयो किसान भाईयो आप ये प्लाट देख रहे हो ये 13 भाई 13 पे लगा हुआ है और ये जनवरी में जाके 2 साल का होगा और मैं इसकी आपको ग्रोथ दिखा देता हूँ किसान भाईयो ये हमारी कंपनी का पेड़ है सर्मा पॉपलर नरसरी एग्रोटेक का इसमें आप ग्रोथ दे सकते हो ये जनवरी में जाके 2 साल का होगा तो इसका आप देखिए इंच गोलाई देखिए 23 इंच पे इसकी गोलाई है अगर किसान भाईयो या मेरे युवा साथियो आपको कोई भी इन्फोर्मेशन पोपलर से रिलेटेड लेनी हो उसको कितने बाई कितने पे लगाना चाहिए किस टाइम खाट डालना चाहिए आपके हम पूरी साहता करेंगे धन्यवाद किसान भाईयो और अगर आपको पेड़ बुक करवाना हो तो आप सर्मा पोपलर नरसरी एग्रोटेक पे कोंटेक्ट कर सकते हो धन्यवाद किसान भाईयो